लव लजिक्स अंतरा अंतरा मेरी बेटी का घर बस गया वो भी इतने अच्छे परिवार में मंदिर में आज दान दक्षना देकर एक बड़ी सी पुजा दूँगी हाँ हाँ ठीक है मैंने कहां मना किया चलो आज मैं भी पूरा दिन पूजा में बेटूंगा तुम्हारे साथ अरे ये तो आरियन है ना हमारे दामार जी के भाई और ये काली कलोटी अंतरा इनके साथ क्या कर रही है माँ माँ जल्दी से आओ यहां पे अरे क्या हुआ ऐसे चौंक के चिल्ला क्यो रही है माँ आओ तो सही देखो यहां पे क्या मिला क्या है क्यों चिल्ला रही है ये देखो चिठ्ठी दीदी को किसी ने दिया है अच्छा पढ़के बता क्या लिखा है इसमें अनिका नहीं मा के सामनी वो चिठ्ठी में क्या लिखा था सब कुछ पढ़के सुना दिया अच्छा तो ये सब चल रहा है आज कल इसलिए ये लड़की शाम को मंदिर जाने के बदले आज सुबह सुबह ही चली गई है आने दे उसे आजी सुन रहे हो देखो क्या कर रही है तुम्हारी लाडली बेटी देखिए सर ये एकदम पॉसिबल नहीं है प्लीज आप और कुछ तरकीब निकालके मुझे इसे परिशान मत किया कीजिए किसी को पता चला तो बात बहुत बिगड़ सकती है मेरा नाम आरियन है और तुम्हें मुझे सर बुलाने की कोई जरूरत नहीं You can call me आरियन अंतरा आखिर क्यों पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैं काली हूँ मेरे पापा सोनिया के पापा जितना अमेड नहीं है पस इतना ही रिजन काफी नहीं है आपके लिए आरियन बेटा आप यहाँ पे हमें बता देते कि आप यहां पे आने को सोच रहे थे तो मैं खुद आपको मंदिर लेकर आ जाती नमस्ते आंटी नमस्ते बेटा, खुश रहो, चलो चलो अब हमारे साथ मंदिर चलो आप चलिए आंटी, मुझे कुछ बात करनी है अंतरा के साथ इसके साथ आपको क्या बात करनी है बेटा ओ, कोई फंक्षन है क्या घर पे केटरिंग का ओडर देना है तो फिर इससे बात करकी क्या फाइदा इसके पापा से मिलके बात करते हैं चलो बेटा, मेरे साथ चलो अरे आणटी, केटरिंग का ओडर नहीं देना मुझे बस अंतरा से कुछ personal बातें करनी है इस काली कलोटी के साथ आपको ऐसे कौन से personal बात करनी है हे अंतरा, यहाँ से जाती क्यों नहीं यह मेरे दामाद के भाई हैं, इनसे बात करके क्या पट्टी पढ़ा रही है देख अगर मेरी सोनिया के बारे में कुछ इधर उधर बोल रही है तो बिल्कुल ठीक नहीं होगा अंटी मैं ऐसे क्यों करूँगी भला सोनिया मेरी दोस्त है तो अब तक खड़ी क्यों है जाई यहां से जी अंटी अंतरा इस संडे को मैं अपने पैरेंट्स के साथ तुम्हारे घर पे आऊंगा हो सके तो तुम अपने मापापा को बता देना इस बारे में पैरेंट्स को लेकर और इनके घर क्यों बेटा ऐसा कौन सा काम है इनके यहां शादी करनी है मुझे अंतरा से क्या आ गई महारानी क्या बात है मा ऐसे क्यों बोल रही हो इसी लिए बोल रही हूं क्योंकि तू जो बाहर गुल खिलाने जाती रहती है उसका पता चल गया मुझे चिठ्खी मिला है तेरे कमरे से कौन है वो लड़का हूं देख लिया उसने जो इतनी जल्दी शादी करने तयार हो गया यह सब ड्रामे है ड्रामे तुझे पटाने के लिए कुछ उल्टा सुल्टा काम ना कर देना उसके साथ कौन किसको पटा रहा है हाँ आप आप हमारे घर पे सच तो यह है कि वो आर्यन इससे घास भी नहीं डालने वाला तुमारी बेटी उससे जादू टोना करके अपने तरफ खीज रही है तुम सबका तो यही नेचर है ना पैसे वाले आदमी देखे नहीं कि उसके पीछे तो हर्गिज नहीं हो सकता यह अंतरा आर्यन को सीधा सीधा मना कर देना तुझसे दुबारा ना मिलने के लिए क्यों यह लड़का अपने से चलके रिष्टा लेकर आने वाला है तो हमारी बेटी उसे मना क्यों करेगी एसा तो नहीं है कि हम गरीब हैं तो आप हमारे लाइ में कैसे वो मेरी बेटी के आगे पीछे मन रहा रहा था इससे बार बार बात करने की कोशिश कर रहा अरे आप जैसे छोटी सोच वाले अमिर लोग कहां किसी पढ़ी लिखी लड़की का मोल समझ पाओगी जाइए जाइए यहां से तुम्हें जो बोलना है बोलो पर मैं यह शादी हरगिस नहीं ओने दूगी अगर मेरी बेटी के नसीब में आरियन ही होगा तो इस शादी को आप क्या कोई नहीं रोग सकता नमस्ते जबाबा ठीक है ठीक है मैं बात करके देखूंगी और पूरी कोशिश करूँगी सब को मनाने की अब खुश चल मैं फोन रखती हूँ समीर जी आ गए किससे बात कर रही थी सुनिया मेरी जो बचपन की सहली आई थी ना शादी में लीली उसी के साथ अच्छा क्या बोल रही थी वो शादी के बात से बहुत बार कॉल कर चुकी है हाँ अच्छिली बात ये है कि वो आपके कजिन आरियन को बहुत पसंद करने लगी है मुझे यही बोलने के लिए बार बार कॉल लगा रही है कि मैं उसके साथ शादी की बात चलाओ क्या आप चाचा-चाची से बात करके लीली के घर पे रिष्टा भेज सकते हैं हाँ कर ले ता में पर अब ये हमारे हाथ में नहीं रहा आरियन अपने लिए लड़की धून लिया है धून लिया है? किस से? क्या बताऊं यार तुम तो खामोखा गुस्सा हो जाओगी खै जाने तो शादी तो अब वहीं पर ही होगी क्यांकि आरियन जब कोई डिसिशन ले चुका होता है तो उसे कोई नहीं बदल सकता मैं अपना डिसिशन हरगिस नहीं बदलने वाला मा शादी करूँगा तो अंतरा के साथ ही नहीं तो बिल्कुल नहीं करूँगा सोनिया की मा से कॉल आया था हमें आज बोल रही थी उस लड़की के बारे में देखने में एकदम काली कलोटी और उपर से हांदान का कुछ अता पता नहीं और तो और उन लड़कीों का केरेक्टर भी कुछ ठीक नहीं है मा बिना सच जाने किसी लड़की के बारे में ऐसे कैसे बोल सकती है आप आपकी भी तो एक बेटी है सोनिया की मा सब जूट बोल रही है ताकि अंतरा के साथ मेरी शादी नहों पाए देख बेटा गरीब घर में शादी करने से मुझे कोई अतराज नहीं पर शकल सुरत तो थोड़ी ठीक होनी चाहिए या नहीं बता अंतरा इस वेरी ब्यूटिफुल मा पड़ाई में टॉप करती है बीएवियर बेहत सुन्दर है उससे मना कर दिये तो आपको उसकी जैसी बहु हरगिस नहीं मिलने वाली नहीं आर्यन नहीं अंतरा और मेरे स्टेटस में बहुत डिफरेंस है हम दोनों एक ही घर में देवरानी जेठानी बनके नहीं रह सकते उनका रहन सहन बहुत अलग है हमसे बचपन से एक साथ पढ़ा ही जरूर किये हैं पर मैं उसके साथ अड़जस्ट नहीं कर पाऊंगी अगर आप उससे शादी करके इस घर में लाए तो मैं ये घर छोड़के अपने पती के साथ कहीं और रहने चली जाऊंगी अच्छा आप दोनों में इतना ही फासला है तो बचपन से ग्रेजुशन तक अंतरा से कॉपी करके कैसे पास होती गई भावी तब बुरा नहीं लगा आपको और हाँ ये सब मुझे अंतरा नहीं आपके बचपन का दोस्त अतुल ने बोला है और भी बहुत कुछ बोल रहा था आपके बारे में खेर अब वो सब बोलना मुझे सही नहीं लग रहा खोप आप समझ रही होंगी कि वो क्या-क्या बोल सकता है मा, पापा से मैंने बात कर लिया है उन्हें इस शादी के लिए कोई अतराज नहीं अब आप भी मान जाइए हमें इसी संडे को उनके घर जाना है अंतरा, अगर तेरी शादी आर्यन के साथ हो गई तो तू तो बहुत बड़े अमीर घर की बहु बन जाएगी इतने सारे कपड़े, गहने, पैसे होंगे तेरे पास अपनी बहनों को पैसे और कपड़े भेज दी रेना बिल्कुल मत भूल जाना हमें वहाँ पे जाने के बाद मा, आपको क्या लगता है? मैं वहाँ पे शादी करके खुश रहूंगी सोनिया मुझे वहाँ पे सुकुन से जीने नहीं देगी मैं इस शादी के लिए अब भी तयार नहीं हूँ अंतरा, अंतरा अतुल, तुम, क्या बात है? तुम्हें कुछ बताना है, बहार आओगी थोड़ी देर के लिए बहुत इंपोर्टेंट है यार, चलो ना, फ्लीज इसके आगे क्या होने वाला है? ये जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड देखना ना भूलें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सब्सक्राइब करके बिल आइक उन दबा दीजी अरे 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 इस वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूलें जल्द ही मिलेंगे अगले एपिसोड के साथ नमस्ते